यदि हम कुछ ऐसे मिश्रणों की बात करें जो टिंडल प्रभाव प्रदर्शित करते हैं और कुछ ऐसे मिश्रणों की बात करें जो टिंडल प्रभाव प्रदर्शित नहीं करते हैं, अर्थात वो कोलॉइडल सॉल्यूशन की तरह या कोलॉइड विलयन की तरह कार्य नहीं करते हैं। यदि शक्कर के विलयन की बात करें तो ये कोल, ये एक साधारण विलयन है, इसमें टिंडल प्रभाव प्रदर्शित नहीं होगा। वहीं दूसरी ओर यदि हम स्टार्च के विलयन की बात करें तो वो टिंडल प्रभाव दर्शाता है। साथ ही यदि हम किसी ऐसे विलयन की बात करें जिसमें कि जल में स्याही मिलाया गया हो तो ये भी एक कोलॉइड विलयन होगा या ये भी एक कोलॉइड की तरह कार्य करता है और यह टिंडल प्रभाव दर्शाते हैं। यदि हम नमक के विलयन की बात करें तो ये एक साधारण विलयन है, ये कोलॉइड विलयन नहीं है, इसलिए ये टिंडल प्रभाव दर्शाता नहीं है। टिंडल प्रभाव का अर्थ जैसा हमने समझा कि कोलॉइड जो है वो प्रकाश की किरणों को फैला देते हैं और जिससे एक चमकीली शंकु जैसी रचना बनती है और इस प्रभाव को यानी कोलॉइड विलयन के इस प्रभाव को टिंडल प्रभाव कहा जाता है। अब हम सांद्रता को समझने के लिए एक आंकिक प्रश्न देखेंगे। इस प्रश्न में 250 ग्राम जो कपड़े धोने का सोडा है उसको एक किलोग्राम जल में घोला गया, तो इसको घोलकर एक विलयन बनाया गया और इस विलयन की सांद्रता क्या होगी इसे हम किस प्रकार ज्ञात कर सकते हैं। तो सबसे पहले जो हमने एक सूत्र पढ़ा है कि विलेय का जो द्रव्यमान होता है, अर्थात इस पूरे सॉल्यूशन में, अर्थात इस पूरे विलयन में जो विलेय का द्रव्यमान है, यानी विलेय यहाँ पर कपड़े धोने का सोडा है, तो इसका जो द्रव्यमान है वो है 250 ग्राम। यदि हम बात करें जल की, तो जल का जो द्रव्यमान दिया है वो एक किलोग्राम है। तो जब हम एक ही तरह के प्रश्न को हल कर रहे हैं, एक ही तरह के जो पद है वो होना चाहिए। जैसे अगर हम आंकिक प्रश्न हल कर रहे हैं तो ग्राम है और एक जो विलायक है वो दिया हुआ है किलोग्राम में, तो किलोग्राम को हम पहले ग्राम में परिवर्तित करेंगे। तो एक किलोग्राम बराबर एक हज़ार ग्राम, ये होगा जल का द्रव्यमान। तो जल यहाँ पर विलायक है और जब हम सूत्र की बात करते हैं तो विलेय का द्रव्यमान और नीचे लिखा जाता है विलयन का द्रव्यमान गुणा सौ, यदि हम द्रव्यमान प्रतिशत निकालना चाहते हैं तो। तो यदि यहाँ पर हम सांद्रता को द्रव्यमान प्रतिशत में निकाल रहे हैं तो इसी तरह का फॉर्मूला यूज़ करेंगे। तो ऊपर हम 250 लिखेंगे और नीचे हम लिखेंगे विलेय एवं विलायक का जो द्रव्यमान है दोनों का योग। तो चूंकि विलेय का द्रव्यमान 250 ग्राम है और जो विलायक जल है उसका द्रव्यमान 1000 ग्राम है, दोनों को जब हम योग करते हैं तो 1250 ग्राम आता है।
गुणा 100 कर दिए, यानी 250 बटा 1250 गुणा 100। इस तरह से जो हल करने के बाद जो हमारे पास मान आता है वो है 20। तो 20 प्रतिशत लिखेंगे, चूंकि हम द्रव्यमान प्रतिशत की बात कर रहे हैं इसलिए 20 प्रतिशत यहाँ पर लिखा जाएगा। हम ये जानते हैं कि मिश्रण कई प्रकार के होते हैं और इसे पृथक भी किया जा सकता है। पृथक करने के बाद एक स्थिति ऐसी आती है कि कुछ ऐसे भी पदार्थ प्राप्त होते हैं जिनको और छोटे भागों में विभाजित या और छोटे भागों में पृथक नहीं किया जा सकता है, तो इन्हें हम कहते हैं शुद्ध पदार्थ। ये जो शुद्ध पदार्थ है इसको अलग-अलग समय पर अलग-अलग तरीके से समझा गया। जैसे प्रारंभ में ये माना जाता था कि वायु शुद्ध पदार्थ है, लेकिन बाद में जब अध्ययन हुआ, जैसा कि अब हम भी जानते हैं कि वायु जो है वो एक प्रकार का मिश्रण है, कई गैसों का मिश्रण है, जिसमें ऑक्सीजन है, नाइट्रोजन है या अन्य बहुत सारी और गैसेस होती हैं। तो शुद्ध पदार्थ का अर्थ हम यही समझेंगे कि जिसे और छोटे भागों में विभाजित नहीं किया जा सकता है। तो अब हम जानेंगे कि वास्तव में शुद्ध पदार्थ क्या होते हैं और कौन-कौन से प्रकार के होते हैं। तो शुद्ध पदार्थ जो है उनको मुख्य रूप से हम तत्व एवं यौगिक में विभाजित कर सकते हैं। तो तत्व क्या है? यदि हम बात करें तत्व की, तो तत्व जो है वो ऐसे पदार्थ होते हैं जिनको रासायनिक विधि, अब ये रासायनिक विधि के अंतर्गत आएगा ऊष्मा, प्रकाश, विद्युत या अन्य कोई भी रासायनिक पदार्थों से क्रिया, तो ये रासायनिक विधि में आता है। इन सभी विधियों के द्वारा दो या दो से अधिक सरल पदार्थों में विभाजित नहीं किया जा सकता। यानी तत्व जो है वो इस प्रकार के पदार्थ होते हैं, या हम इसे ऐसे परिभाषित कर सकते हैं कि ये इस ऐसे पदार्थ हैं जिन्हें किसी भी रासायनिक विधि के द्वारा दो या दो से अधिक पदार्थों में विभाजित नहीं किया जा सकता है। तो जैसे हमने अपने आसपास बहुत सारे तत्वों को जाना है, जैसे हाइड्रोजन है, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, कार्बन, इसके अलावा भी और तत्व हम गिन सकते हैं जैसे कि फ्लोरीन है, कैल्शियम है, पोटेशियम है। तो ऐसे बहुत सारे तत्व जो है वो हमारे आसपास है और बहुत सारे तत्व मिलकर कई सारे यौगिक भी बनाते हैं जिसे हम आगे पढ़ेंगे। तो तत्व जो है वो ये हम कह सकते हैं कि तत्व को और छोटे भाग में विभाजित नहीं किया जा सकता सरल भाषा में। फ्रांस के एक रसायन शास्त्री थे एंटोनी लॉरेंट लेवोजियर, उन्होंने तत्व की परिभाषा दी। उनके अनुसार तत्व की जो परिभाषा है कि तत्व किसी भी पदार्थ का एक ऐसा मूल रूप है जिसे हम रासायनिक विधि द्वारा पृथक करके और सरल पदार्थों में विभाजित नहीं कर सकते हैं। यानी लेवोजियर की जो परिभाषा है वो यही कहती है कि तत्व जो है वो पदार्थ का ही एक मूल रूप है, जिसे हम किसी भी रासायनिक विधि द्वारा छोटे-छोटे भागों में विभाजित नहीं कर सकते हैं। तो तत्व को सरल पदार्थों में क्यों नहीं विभाजित कर सकते हैं? क्योंकि हम जब बात करते हैं तत्व की, तो हम जैसे बात करते हैं कार्बन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, तो इसका अर्थ ये है कि एक तत्व जो है वो कई छोटे-छोटे परमाणुओं से मिलकर बना होता है। लेकिन जब हम बात करेंगे कार्बन तत्व की, नाइट्रोजन तत्व की, ऑक्सीजन तत्व की, तो इसका अर्थ ये है कि कार्बन जो है वो कार्बन के ही परमाणुओं से बना हुआ है, नाइट्रोजन ये भी कार्बन के परमाणुओं से बना है, ऑक्सीजन की बात करेंगे तो ऑक्सीजन ऑक्सीजन के परमाणुओं से ही बना होता है। यानी सिर्फ उस तत्व के अंदर उसी तत्व के ही परमाणु होते हैं, यानी हर तत्व जो है वो एक ही प्रकार के परमाणुओं से बना होता है। हम अलग-अलग कर सकते हैं कि यह नाइट्रोजन तत्व है और यह ऑक्सीजन तत्व है, क्योंकि निश्चित रूप से नाइट्रोजन तत्व जो है वो नाइट्रोजन परमाणुओं से बना होगा और जो ऑक्सीजन तत्व है वो ऑक्सीजन के परमाणुओं से बना होता है।
क्या आप जानते हैं? अभी तक ज्ञात तत्वों की संख्या 118 है। इनमें से चौरानवे तत्व प्राकृतिक, शेष मानव निर्मित हैं। अधिकांश तत्व ठोस हैं। पारा तथा ब्रोमीन तत्व कमरे के तापमान पर द्रव हैं। गैलियम तथा सीजियम तत्व कमरे के तापमान अर्थात 300 केल्विन से कुछ अधिक तापमान पर द्रव अवस्था में बदल जाते हैं। 11 तत्व कमरे के तापमान पर गैस हैं।
अब हम बात करेंगे यौगिकों की। यौगिक क्या होते हैं? हमारे आसपास कई ऐसे पदार्थ हैं जो कई दो या दो से अधिक पदार्थों से मिलकर बने होते हैं, लेकिन यहाँ पर शर्त ये होती है कि ये जो दो या दो से अधिक पदार्थ है वह एक निश्चित अनुपात में होने चाहिए। तो इन तत्वों के रासायनिक संयोजन से पदार्थ बनते हैं जिसे हम कहते हैं यौगिक। तो ये जो रासायनिक अभिक्रिया के होने के फलस्वरूप जो भी यौगिक बनते हैं, इनके जो गुण होते हैं वे अवयवी तत्वों के गुणों की तुलना में अलग गुण दर्शाते हैं। जैसे यदि हम बात करते हैं जल की, तो जल में हाइड्रोजन भी है और ऑक्सीजन भी है। इसमें हम देख रहे हैं हाइड्रोजन का दो भाग और ऑक्सीजन का एक भाग। इसी अनुपात में ये क्रिया करते हैं, इसी अनुपात में इनमें रासायनिक संयोजन होता है। यदि अनुपात बदल दिया जाएगा तो फिर यह जल यौगिक नहीं रहेगा। तो यहाँ पर हम जब बात करते हैं कि जिन दो तत्वों से मिलकर यौगिक बना है, उन तत्वों के गुणों से यौगिक का गुण एकदम अलग होता है। यदि हम बात करते हैं जल की, तो यहाँ पर जल जो है वो एक ऐसा यौगिक है जो कि हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से बना है। तो जो ज्वलनशील गैस है वो है हाइड्रोजन, साथ ही जो ऑक्सीजन है वह जलने में सहायक होते हैं।
लेकिन यहाँ पर हम जब बात करते हैं कि इन दोनों के संयोग से, इन दोनों के रासायनिक संयोजन से जल बना, तो हम ये जानते हैं कि जल जो है वो आग को बुझाता है। तो यहाँ पर ये सिद्ध होता है कि जिन तत्वों से ये यौगिक बने हैं, यौगिक के गुण अवयवी तत्वों के गुणों से बिल्कुल अलग होते हैं। अब हम यहाँ पर एक प्रयोग के माध्यम से जल किन तत्वों से मिलकर बनता है, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, और किस अनुपात में ये रहते हैं, इसके बारे में हम एक छोटा सा प्रयोग देखेंगे। इस प्रयोग को करने के लिए सबसे पहले एक चौड़े मुंह की प्लास्टिक की बोतल लेते हैं और उसकी तली को काट देते हैं। बोतल के मुंह पर यहाँ पर दो छिद्र किया गया है और रबर कॉर्क लगा दिया जाता है और रबर कॉर्क लगाकर इन छिद्रों में कार्बन की दो छड़ लगा देते हैं। जो ये कार्बन की दो छड़ लगाते हैं वो यहाँ पर इलेक्ट्रोड की तरह कार्य करते हैं। जल से भरी जो कांच की दो परखनली को कार्बन इलेक्ट्रोडों पर इस प्रकार से रखते हैं कि परखनली में हवा बिल्कुल भी प्रवेश न करे और परखनली जो है वो पानी से पूरी तरह भरी रहे। इसके बाद हम देखते हैं कि ये जो दोनों इलेक्ट्रोड है इनको 9 वोल्ट बैटरी से जोड़ दिया जाए। इसके बाद दोनों परखनली में हम देख रहे हैं कि एकत्र हो रही है गैसें, और जब ये गैसें एकत्र होती हैं तो इसे हम ध्यानपूर्वक देखते हैं और दोनों परखनलियों में समान दर से एकत्रित हो रही है या नहीं गैस, इस चीज़ का अवलोकन करते हैं। जब एक परखनली में पूरा पानी नीचे उतर जाता है तो ऐसे स्थिति में हम देख रहे हैं कि परखनली गैस से पूरी भर जाती है और तब दूसरी परखनली में एकत्रित गैस के आयतन पर हम ध्यान देने लगते हैं। पूरी भरी परखनली को हटाकर या उसके स्थान पर दूसरी परखनली में जल भरकर फिर से इसे व्यवस्थित करके पहले जैसे हमने रखा उसी तरह से व्यवस्थित कर देते हैं उपकरण को। अब हम देखते हैं जब आधी भरी परखनली गैस से पूरी भर जाए तो उसे भी फिर बीकर से बाहर निकाल लेते हैं। अब दोनों परखनलियों के मुंह के पास जलती हुई माचिस की तीली लेकर जाते हैं तो हम ये देखते हैं कि चूंकि ऑक्सीजन जो है वो गैस को जलने में सहायता प्रदान करती है और हाइड्रोजन जो है वो स्वयं जलने वाली गैस होती है। तो इस प्रकार से यहाँ पर इनका जो आयतन है गैसों का ये ज्ञात कर लिया जाता है और इस प्रयोग के माध्यम से यह भी सिद्ध होता है कि जल को बनाने के लिए हाइड्रोजन का दो भाग और ऑक्सीजन का एक भाग प्रयोग में आता है। जल एक यौगिक है जो कि हाइड्रोजन एवं ऑक्सीजन से मिलकर बना होता है और आयतन के अनुसार यदि हम देखें तो इसका अनुपात दो अनुपात एक होगा, यानी हाइड्रोजन का दो भाग और ऑक्सीजन का एक भाग। लेकिन जो गुण की बात करते हैं तो गुण में जल के गुण हाइड्रोजन एवं ऑक्सीजन के गुण से बिल्कुल अलग हो जाता है। यदि हम भार की दृष्टि से जल को देखें तो इसमें हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के द्रव्यमान की गणना की जाने पर ये जो द्रव्यमान है वो सदैव एक अनुपात आठ होता है, यानी एक अनुपात आठ जो है वो सबसे सरल अनुपात है, चाहे जल हमें किसी भी स्रोत से प्राप्त हो, यानी जल हमें नदी से भी प्राप्त हो सकता है, जल हमें कुएँ से भी प्राप्त हो सकता है, जल हमें समुद्र से भी प्राप्त हो सकता है, झील से भी प्राप्त हो सकता है, लेकिन किसी भी अवस्था से, किसी भी स्रोत से, किसी भी माध्यम से जल यदि हम लेते हैं तो जल का जो मान है, जल में जो द्रव्यमान की दृष्टि से हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का अनुपात है वो हमेशा एक अनुपात आठ ही होगा, सबसे सरल अनुपात। यदि हम 9 ग्राम जल का अपघटन करें तो यहाँ इसको इस तरह से भी समझ सकते हैं कि 9 ग्राम जल का अपघटन करने पर 1 ग्राम हाइड्रोजन और 8 ग्राम ऑक्सीजन प्राप्त होगा। ऐसे ही बहुत सारे दूसरे यौगिक भी होते हैं जिनका हम अध्ययन भार की दृष्टि से कर सकते हैं। जैसे यदि हम बात करते हैं कार्बन डाइऑक्साइड की, तो कार्बन का जो भार है वो है 12 और डा-, कार्बन डाइऑक्साइड अगर हम कहते हैं तो ऑक्सीजन 16 दूनी 32, तो यहाँ जो सरल अनुपात होगा वो 12 अनुपात 32 होगा, तो ये प्राप्त होता है। तो यहाँ पर द्रव्यमान की दृष्टि से जो यौगिक के बारे में हमने जाना, इसके बारे में प्राउस्ट नामक वैज्ञानिक ने बताया कि कोई भी यौगिक जो दो या दो से अधिक तत्वों से मिलकर बना होता है उसमें तत्वों का अनुपात हमेशा स्थिर होता है, चाहे उसे हम किसी भी प्रकार से प्राप्त करें। इसे निश्चित या स्थिर अनुपात का नियम भी कहते हैं। तो ये जो स्थिर अनुपात का नियम है इसे प्राउस्ट ने बताया और इनके अनुसार जो भी हम यौगिक की बात करते हैं, ये सारे जो यौगिक होते हैं वो किसी भी माध्यम से यदि प्राप्त होते हैं तो उसमें भार की दृष्टि से तत्वों का जो अनुपात होगा वो सदैव एक निश्चित अनुपात में ही रहता है। अब हम तत्व एवं यौगिक में कौन-कौन से अंतर हैं या किन बिंदुओं पर हम इसे समझ सकते हैं, तो जैसा हमने तत्व को देखा कि तत्व जो है वो एक ही प्रकार के परमाणुओं से मिलकर बना होता है, जबकि यौगिक जो है वो दो या दो से अधिक प्रकार के परमाणुओं के एक निश्चित अनुपात से मिलकर बना होता है। अब तक तत्वों की जो खोज है वो 118 तत्व खोजे जा चुके हैं। वहीं दूसरी ओर यौगिक कई सारे होते हैं, यानी यौगिकों की संख्या जो है वो बहुत अधिक है और लगातार हर दिन नए-नए यौगिकों की खोज होती जा रही है जो भी हमारे लिए उपयोगी है। ऐसे बहुत सारे यौगिक लगातार बनाए जा रहे हैं वैज्ञानिकों के द्वारा। तो यौगिकों की संख्या जो है वो असंख्य है, बहुत अधिक है।
जब हम बात करते हैं उनके गुणधर्मों की, तो जो तत्व हैं उनके गुणधर्म उसके जो सूक्ष्म कण होते हैं यानी परमाणु हैं उनके कारण होते हैं। जैसा हमने ये जाना था कि अगर हम कार्बन तत्व की बात करते हैं तो कार्बन तत्व के अंदर कार्बन के ही परमाणु होंगे। इसका अर्थ ये है कि कार्बन के जो भी गुण होंगे वो उसके परमाणुओं के कारण ही होते हैं। इसी तरह से जब हम यौगिक की बात करते हैं तो उसके जो गुण होते हैं वह भी डिपेंड करते हैं उसके अंदर जो भी तत्व है। लेकिन हमने ये देखा कि यौगिक का जो गुण है वो अवयवी तत्वों के गुणों से बिल्कुल अलग होता है, या हम कह सकते हैं कि सूक्ष्मतम जो कण है यौगिकों का, उसका जो गुण धर्म होता है वो अणु के कारण होता है। तत्व जो है वो भौतिक और रासायनिक क्रियाओं द्वारा सरल पदार्थों में विघटित नहीं किए जा सकते, जैसा हमने तत्व की परिभाषा में भी देखा। लेकिन यदि हम यौगिक की बात करें तो उसे भौतिक और रासायनिक विधि द्वारा सरल पदार्थों में विघटित किया जा सकता है। कुछ उदाहरण हम देख लेते हैं, जैसे तत्व में कार्बन, नाइट्रोजन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन। इसी तरह से यौगिक में जैसे जल है, नमक है, कपड़े धोने का सोडा है, अमोनिया, ये सारे यौगिक हैं। अब हम बात करेंगे कि मिश्रण और यौगिक में क्या अंतर होते हैं। तो जब हमने मिश्रण पढ़ा था तो वहाँ हमने देखा था कि मिश्रण दो प्रकार के होते हैं, समांगी और विषमांगी। तो जब मिश्रण और यौगिक की बात करते हैं तो लगभग ऐसा लगता है कि दोनों एक ही जैसे होते हैं, लेकिन यहाँ पर बहुत विशेष अंतर भी हम जानेंगे कि वास्तव में मिश्रण जो है वो क्या है और यौगिक और मिश्रण कैसे एक दूसरे से भिन्न होते हैं। तो मिश्रण जो है वो दो या दो से अधिक पदार्थों से मिलाकर बनाते हैं, लेकिन उसमें कोई निश्चित अनुपात नहीं होता है। यानी दो या दो से अधिक पदार्थ जब आपस में मिलते हैं तो मिश्रण बना, लेकिन एक निश्चित अनुपात ना भी हो तो भी मिश्रण का निर्माण होता है। कोई निश्चित अनुपात नहीं होना चाहिए इसमें। दूसरी बात हम यौगिक की करें तो यौगिक जो है एक शुद्ध पदार्थ होता है और यह यौगिक जो है वो दो या दो से अधिक जो तत्व है उनके एक निश्चित अनुपात में संयोग होने से ही बनता है। यदि हम जल में हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के अनुपात को देखें तो हाइड्रोजन का दो भाग और ऑक्सीजन का एक भाग। यदि हम नमक की बात करें तो सोडियम का एक भाग, क्लोरीन का एक भाग। और यदि हम कपड़े धोने के सोडे की बात करें तो सोडियम का दो भाग, कार्बन का एक भाग, ऑक्सीजन का तीन भाग। यदि हम इस तरह से अनुपात लें तो यानी एक निश्चित अनुपात में ही तत्व आपस में क्रिया करेंगे तब ही यौगिक का निर्माण होता है। जब हम मिश्रण के पृथक्करण की बात करते हैं तो इसमें एक साधारण यांत्रिक विधि द्वारा भी मिश्रण के अवयवों को अलग-अलग किया जा सकता है।
लेकिन जो यौगिक है उसको हम सरल यांत्रिक विधि द्वारा उनके अवयवी घटकों में अलग नहीं कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर हम देखते हैं कि तत्वों के बीच में विशेष क्रिया हो गई है, रासायनिक क्रिया हुई है, जिससे ही नए यौगिक का निर्माण हुआ है। तो इसे किसी भी विशेष सरल प्रकार के यांत्रिक विधि द्वारा उसके अवयवी तत्वों में विघटित नहीं कर सकते हैं। जब हम मिश्रण की बात करते हैं तो मिश्रण में जो गुण होता है वो उसके अवयवी कणों के गुणों के आधार पर ही होता है। यानी हम कह सकते हैं कि मिश्रण का जो गुण है उसमें उपस्थित जितने भी अन्य जो पदार्थ होते हैं उन सब का ही गुण का औसत मान होता है। लेकिन जब हम यौगिक की बात करते हैं तो यौगिक अपने अवयवी तत्वों के गुणों से बिल्कुल अलग होता है। मिश्रण जो है वो दो प्रकार से बन सकता है, समांगी भी हो सकता है और विषमांगी भी हो सकता है। जैसे यदि हम नमक के विलयन की बात करें तो वह भी एक प्रकार से नमक है और जल मिला दिए तो यहाँ हर भाग का संगठन एक जैसा हो गया, तो ये एक समांगी भाग हो गया। विषमांगी की बात करें तो यदि हमने तेल भी लिया, जल भी लिया, रेत भी लिया, सब मिला दिए तो एक विषमांगी तंत्र यहाँ पर बन जाता है। लेकिन यौगिक जो है वो हमेशा समांगी होता है, क्योंकि हम जब जल की बात करते हैं कि जल एक यौगिक है तो इसमें हर भाग में हम देख रहे हैं कि एक ही प्रकार के अणु होते हैं। जब हम मिश्रण और यौगिक में अंतर देखते हैं तो सबसे मुख्य अंतर यही होगा कि मिश्रण विभिन्न जो घटकों से बना है, विभिन्न पदार्थों से बना है, लेकिन इससे नया कुछ नहीं बनता है, नया पदार्थ नहीं बनता है। लेकिन जब हम यौगिक की बात करते हैं तो यौगिक जिन तत्वों से मिलकर बना है उससे नया कुछ बनता है, नए पदार्थ का निर्माण होता है, एक नया पदार्थ बन जाता है, इसे हम यौगिक कहते हैं और इसका गुण भी अवयवी तत्वों के गुणों से बिल्कुल अलग होता है। जब हम मिश्रण की बात करते हैं तो इसमें दो या दो से अधिक प्रकार के अणु भी उपस्थित होते हैं, लेकिन जब हम यौगिक की बात करते हैं तो ये एक ही प्रकार के अणु होते हैं। जैसे अगर मान लीजिए हाइड्रोजन ऑक्सीजन मिलकर यौगिक बना यानी जल बना, तो उसमें जल के ही सारे अणु उपस्थित होते हैं। मिश्रण के बनने पर किसी भी प्रकार से ऊर्जा परिवर्तन नहीं होता है, लेकिन जब यौगिक का निर्माण होता है तो इसमें ऊर्जा परिवर्तन होता है। जैसा कि हमने पहले ही पढ़ा कि वास्तविक विलयन, कोलॉइड और निलंबन, इसमें अलग-अलग गुणों को तो हमने पढ़ा, लेकिन जब हम इसे एक चार्ट में कंपेयर करेंगे गुणों के आधार पर तो हमें स्थिति और स्पष्ट हो जाती है कि यदि हम अलग-अलग बिंदु के आधार पर इसे पढ़ें, जैसे अगर हम वास्तविक विलयन, कोलॉइड और निलंबन, ये तीन पॉइंट पे हमें अंतर देखना है और गुण में हमने ले लिया कि संगठन, छानना, आकार, टिंडल प्रभाव, ब्राउनी गति और पारदर्शिता, इन बिंदुओं के आधार पर हम, इन गुणों के आधार पर हम इन तीनों प्रकारों में जो अंतर है उसे हम देखेंगे। तो सबसे पहले हम देखते हैं संगठन। जब हम वास्तविक विलयन की बात करते हैं तो यह एक समांगी मिश्रण होता है। कोलॉइड में हम देख रहे हैं विषमांगी तंत्र है, निलंबन में हम देखते हैं कि यह भी एक विषमांगी तंत्र है। छानने को अगर देखें तो जो साधारण विलयन है इसे हम फिल्टर पत्र से देखते हैं, छानते हैं, तो ये आसानी से फिल्टर पत्र को पार कर लेता है। दूसरा, जब हम कोलॉइड को देखते हैं तो यह भी आसानी से फिल्टर पत्र को पार कर लेता है। लेकिन जब हम निलंबन की बात करते हैं, जैसे हमने रेत और जल को देखा, तो ये फिल्टर पत्र को पार नहीं कर पाते हैं, यानी इसमें विलेय के कण जो है वो फिल्टर पत्र पर ही रह जाते हैं। जब हम आकार की बात करते हैं तो वास्तविक विलयन में जो विलेय के कणों का आकार है वो 10 के घात माइनस आठ सेंटीमीटर व्यास का होता है। और जब हम कोलॉइड की बात करते हैं तो कोलॉइड में जो विलेय के कणों का आकार है वो 10 के घात माइनस पाँच सेंटीमीटर से 10 के घात माइनस सात सेंटीमीटर के बीच का होता है, इतने सेंटीमीटर व्यास के बीच का होता है। वहीं निलंबन की बात करते हैं तो निलंबन में हम देखते हैं कि कणों का आकार जो है वो बड़ा होता है, तो निश्चित रूप से यहाँ विलेय के कणों का आकार जो है वो बड़ा होगा। तो निलंबन में जो विलेय के कणों का आकार है वो 10 के घात माइनस तीन से 10 के घात माइनस सात सेंटीमीटर व्यास का होता है। अब हम अगले गुण की ओर आते हैं, टिंडल प्रभाव। तो जैसा कि हमने देखा कि वास्तविक विलयन, जैसे नमक का विलयन है या शक्कर का विलयन है, तो ये टिंडल प्रभाव नहीं दर्शाते हैं। जो कोलॉइड हैं वो टिंडल प्रभाव दर्शाते हैं, यह कोलॉइड का एक विशेष गुण होता है। वहीं जो निलंबन है ये भी टिंडल प्रभाव नहीं दर्शाते हैं। ब्राउनी गति वास्तविक विलयन प्रदर्शित नहीं करते हैं, जबकि कोलॉइड विलयन ब्राउनी गति प्रदर्शित करते हैं, और जो निलंबन है वह भी ब्राउनी गति प्रदर्शित नहीं करते हैं। जब हम पारदर्शिता की बात करते हैं तो चूंकि जो वास्तविक विलयन है वह समांगी एक तंत्र बना है, ये पूर्ण रूप से पारदर्शी होता है। जब हम कोलॉइड की बात करते हैं तो ये विषमांगी तंत्र है, ये अपारदर्शी होगा, और जब हम निलंबन की बात करते हैं तो यह भी अपारदर्शी एक माध्यम होता है। अब हम अपने दैनिक जीवन में जो कोलॉइड हैं वो किन-किन रूपों में पाए जाते हैं, या जैसे कि हमने कोलॉइड में देखा कि अगर हम उसमें विलेय विलायक के रूप में यदि उसे अलग-अलग करते हैं तो मान लीजिए यदि हम कोलॉइड के अलग-अलग प्रकार, अलग-अलग उदाहरण या कैसे कोलॉइड जो है वो विलेय विलायक के अलग-अलग अवस्थाओं के आधार पर बना हुआ है, ये कई सारे उदाहरण हमारे दैनिक जीवन से जुड़े हुए हैं। जैसे कोलॉइड के दो पार्ट हैं। मान लीजिए कोलॉइड में हम यदि कोलॉइड की बात करते हैं तो कोलॉइड में विलेय विलायक न कहकर उसको कहा जाता है परिक्षिप्त प्रावस्था और परिक्षेपण माध्यम। यानी परिक्षिप्त प्रावस्था हम ये कह सकते हैं कि विलेय का को रिप्रेजेंट करेगा और जो परिक्षेपण माध्यम है वह विलायक को रिप्रेजेंट करता है।
तो यहाँ पर हम उदाहरण लेते हैं। यहाँ पर इस चार्ट के माध्यम से हम समझेंगे कि जो परिक्षिप्त प्रावस्था है, यदि यह ठोस है और परिक्षेपण माध्यम भी ठोस है, दोनों ठोस है, तो ऐसी अवस्था में जो कोलॉइड तंत्र बना उसका क्या उदाहरण होगा? तो वह जेम स्टोन, जो हम कलर पत्थर यूज़ करते हैं कई बार, तो ये कलर जो जेम स्टोन है, साथ ही जो रंगीन कांच है, इसमें दोनों ही ठोस होता है। वहीं दूसरी ओर यदि हम परिक्षिप्त प्रावस्था ठोस ले लें और परिक्षेपण माध्यम द्रव ले लें, तो यहाँ पर सोने या चांदी का जो सॉल होता है, यानी सोना चांदी जो है वो एक लिक्विड में घुला हुआ है, तो ये हो जाएगा ठोस और द्रव का कोलाइड। घरों में जो हम पेंट करते हैं वो भी द्रव अवस्था में है, लेकिन उसमें ठोस के कण भी परिक्षिप्त रहते हैं, तो पेंट जो है वो भी इसी माध्यम में आता है। दूसरा हम देखेंगे कि धुआं, यह उदाहरण है। इस धुएं में हम देख रहे हैं कि परिक्षिप्त प्रावस्था जो है वो ठोस है। जैसे धुएं की जब हम बात करते हैं तो उसमें धुआं काला यदि है तो उसमें कार्बन के पार्टिकल है, कार्बन ठोस अवस्था में है और पूरा जो वायु है उसके अंदर ठोस रूप में जो है वो कार्बन है, तो ये गैस की अवस्था में पाया जाएगा, यानी परिक्षेपण माध्यम जो है वो गैस होगा। यदि हम अन्य अवस्थाओं की बात करें, जैसे यदि हम परिक्षिप्त प्रावस्था में द्रव लेते हैं, परिक्षेपण माध्यम में भी द्रव लेते हैं, तो जैसे इसका उदाहरण क्या होगा, दूध। जैसे दूध में जल भी मिश्रित होता है तो उसमें परिक्षिप्त प्रावस्था भी द्रव है और परिक्षेपण माध्यम भी द्रव होगा। यदि हम कोहरे या बादल की बात करते हैं तो कोहरा या बादल जिसमें कि जल वाष्प के कण होते हैं, यानी यहाँ पर पूरा जो परिक्षेपण माध्यम है वो गैस होगा और गैस के अंदर जल वाष्प के कण होंगे। ये जो बादल है या जो कोहरा है या जो कीटनाशक, कीटनाशक जो स्प्रे होते हैं, यहाँ पर हम देख रहे हैं कि यदि परिक्षेपण माध्यम जो है वो गैस है और परिक्षिप्त प्रावस्था द्रव है तो इसमें कोहरा या बादल का उदाहरण है। तो यहाँ पर जो कोहरा या बादल है इसमें जल वाष्प के कण जो है वो वायु में परिक्षिप्त होते हैं। यदि हम झावा पत्थर की बात करें तो इसमें परिक्षेपण माध्यम जो है वो ठोस होगा और इसके अंदर गैस के बुलबुले हैं, यानी यह पत्थर देखते हो आप कि हल्का होता है, इसमें गैस परिक्षिप्त होता है, यानी परिक्षिप्त प्रावस्था गैस और परिक्षेपण माध्यम ठोस होगा। दूसरी तरफ हम बात करते हैं यदि परिक्षिप्त प्रावस्था गैस है और परिक्षेपण माध्यम द्रव है, तो यहाँ पर साबुन की जो झाग है या फेन है या फेंटी हुई क्रीम है, यह उसका उदाहरण होगा, जिसमें अधिक मात्रा में द्रव है और कम मात्रा में यहाँ पर गैस होता है। तो यहाँ पर हमने कुछ उदाहरणों के बारे में जाना जिसमें विभिन्न अवस्थाओं में अलग-अलग कोलॉइड के तंत्र को हम देखते हैं, क्योंकि कोलॉइड जो है वो हमारे दैनिक जीवन का एक हिस्सा है और इसे हम बहुत अच्छी तरह से समझ सकते हैं विभिन्न उदाहरणों के द्वारा कि कैसे विलेय एवं विलायक या परिक्षिप्त प्रावस्था परिक्षेपण माध्यम को मिलाने पर कैसे कोलॉइड तंत्र बनता है।